हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं आज शाम वह किससे और क्या बातें कर रहे थे। रीडिंग का टॉपिक हमारा यही रहेगा और ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव रीडिंग होगी, ठीक है। इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। और जिनके साथ भी रीडिंग रेजोनेट करेगी हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम डिटेल रीडिंग कवर करने वाले हैं आज के अपनी इस रीडिंग में, यानी कि आपके पार्टनर किससे और क्या बातें कर रहे थे और उन लोगों ने क्या कहा आपके पार्टनर से, और साथ ही साथ देखेंगे कि आपके पार्टनर का रिएक्शन क्या रहा, यानी कि ये उन सारी बातों को मानने वाले हैं या क्या फील करेंगे उनकी बातें सुन करके, क्या फील कर रहे थे उनकी बातें सुन करके, ये सारी चीज़ें हम कवर करने वाले हैं आज के अपनी इस रीडिंग में। तो मेरे साथ बने रहिएगा और ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव रीडिंग होगी, ठीक है। तो चलिए रीडिंग को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि क्या कुछ कार्ड्स बताते हैं आपके बारे में। ओके, सो फोकस कीजिए। ओके, गाइड करें एंजल्स। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर आज शाम किससे और क्या बातें कर रहे थे। Okay okay, just a minute. Okay, focus कीजिए आप अपने पार्टनर के ऊपर। अभी फुल फोकस होना चाहिए आपको अपने पार्टनर के ऊपर। ओके, अपने पार्टनर का चेहरा, अपने पार्टनर का नाम आपके दिल दिमाग में लीजिए। गाइड करें एंजल्स, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर आज शाम को किससे और क्या बातें कर रहे थे। Knight of wands, okay, five of wands. ऐसा लगता है कि एरीज, लियो, साजिटेरियस आपके पार्टनर का साइन हो सकता है। Ace of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, queen of pentacles, okay, and another card is six of cups, Cancer, Scorpio, Pisces, ठीक है, Cancer, Scorpio, Pisces. Okay, bottom of the deck the moon का कार्ड है। ओके, सो, मुझे यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि आपके पार्टनर आज शाम को जब ये बातें कर रहे थे, एक तो इनकी लड़ाई भी हुई है, है ना, जिनसे भी ये बातें कर रहे थे ना उनसे थोड़ी सी इनकी नोक-झोंक भी हुई है, किसी बात के ऊपर बहस हुई है। ओके ओके सो कार्ड्स क्या बताते हैं? कार्ड्स मुझे ये बता रहे हैं आपके कि आपके जो पार्टनर हैं बातें कर रहे हैं कि यार मैं बहुत गुस्से में होता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा गुस्से में हूँ, मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा हूँ उससे, उसके बिहेवियर से या उसके जो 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 उसकी लाइफ में चल रहा है ना, ये सब सब मुझे परेशान कर रहा है। मुझे ऐसा एक्सपेक्टेशंस बिल्कुल भी नहीं था कि वो ऐसा एक्शन लेगी या एक्शन ऐसा एक्शन लेगा। मुझे कोई आइडिया नहीं था उसका कि ऐसा कुछ होने वाला है। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि उसके तरफ से कोई एक्शन, ऐसा एक्शन देखने को मिलेगा मुझे। अचानक से उसका ऐसा बिहेवियर, उसके मूड काफ़ी स्विंग्स होने लगते हैं, ठीक है, उसके मूड काफ़ी ज़्यादा बदलने लगते हैं। ऐसा लगता है जैसे कि लाइफ जैसे कि इधर उधर होने लगी है और बहुत ज़्यादा तहलका मच जाता है। आपके और आपके पार्टनर के बीच में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं, बहुत इश्यूज़ होते हैं। मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर को ये फील हो रहा है कि यार मैं कहाँ हूँ, ठीक है। ये पर्सन बातें कर रहे हैं कि आप दोनों के बीच में बहुत लड़ाई हुई है, बहुत झगड़े हुए हैं, बहुत आर्गूमेंट्स हुए हैं, दोनों एक दूसरे को देख करके बहुत कुछ तीखे तीखे वर्ड्स बोल चुके हो। आप दोनों में ना ख़ास तौर से स्टैंड लेने के लिए कुछ ऐसी बात हो सकती है, कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो कि आपके पार्टनर आपके पार्टनर ने कही है, सुनी है। देखो ये पर्सन थोड़ा सा अग्रेसिव नेचर के हैं ही, थोड़ी छोटी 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 बातों पे भी गुस्सा आ जाता है इनको और ऐसा फील हो रहा है कि ये पर्सन बातें कर रहे हैं कि यार मैं तो बहुत परेशान हो गया हूँ, ये रोज़ रोज़ की नोक झोंक और लड़ाई झगड़े जो भी है ना, इन सारी चीज़ सिचुएशन से ना जाओ, मैं बाहर निकलना चाहता हूँ, मैं ऐसा नहीं रहना चाहता हूँ इस रिलेशनशिप में, मैं थोड़ा सा शांति चाहता हूँ, थोड़ा सा अपने आप को कूल करना चाहता हूँ। एकदम से जैसे होता है ना कि हम दोनों के बीच में ना बातें थोड़ी सी होती हैं और बढ़ते बढ़ते बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, पता नहीं क्यों हो जाता है ऐसा, बार बार होता है ये, ठीक है। और मुझे बार बार जो है ना माफ़ी मांगनी पड़ती है, या उसका ही देख लो, उसे भी माफ़ी मांगनी पड़ती है। तो देखो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ें हो जाती हैं ना, बिगड़ जाती हैं हमारे रिलेशनशिप में, कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें हैं, कुछ बातें ऐसी हैं जो कि शायद मैं भी जो है ना आ, उसे बताना चाहता हूँ। देखो मैं उसके लिए फ़ील ज़्यादा करता हूँ, मैं उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा फ़ील करता हूँ। तुम्हें भी पता है कि मेरे दिल में उसके लिए कितनी ज़्यादा फीलिंग्स है, कितने ज़्यादा इमोशंस हैं, बट फिर भी फिर भी ये सारी चीज़ें मेरे साथ हो रही हैं, मेरे साथ कन्वर्ट हो रही हैं, मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कोई मेरे ऊपर आरोप लगाए या मेरे ऊपर ये बोले कि तुम स्टैंड नहीं लेते हो, तुम बात नहीं करते हो, तुम ऐसा करते हो, तुम वैसा करते हो। ये सारी चीज़ें मुझे पसंद नहीं है, शुरू से ही पसंद नहीं है मुझे। मुझे ऐसा लगता है ना कि मेरी लाइफ जो है ना मतलब एकदम से चेंज हो चुकी है। इतना ज़्यादा मैं मतलब परेशान हो गया हूँ, मैं एकदम अपनी लाइफ को जो है ना देख नहीं पा रहा हूँ, मैं अपने अपने आप को, अपनी लाइफ को बिल्कुल भी समझ नहीं पा रहा हूँ कि ये सारी चीज़ें हो क्यों रही हैं मेरी लाइफ में। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर जो है फील कर रहे हैं कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो रिलेशनशिप है ना, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रगल भरा है, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल भरा। और ये जो पर्सन है ये बातें कर रहे हैं कि यार ये क्या हो गया मेरी लाइफ में, ऐसे चेंजेस तो नहीं आने चाहिए, ऐसी चीज़ें तो नहीं होनी चाहिए मेरी लाइफ में। ये सारी चीज़ें हो रही हैं, ये कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करने वाली हैं, कहीं ना कहीं आपको और आपके पार्टनर को दोनों को डिस्टर्ब करने वाली हैं। और ये जो बातें हैं ना, वो चीज़ें हैं जो बहुत बहुत हद तक आपके पार्टनर को तकलीफ़ में डाल चुकी है। ये पर्सन क्लियर बातें कर रहे हैं कि देखो वो मैच्योर बहुत है, लविंग बहुत है, केयरिंग बहुत है, वो मुझसे बात करने के लिए इंटरेस्टेड भी बहुत है और मैं उससे बात करने के लिए भी बहुत इंटरेस्टेड हूँ, ठीक है। बट बट ऐसा भी नहीं है कि मैं आ, उसके लिए सबको छोड़ सकता हूँ, ऐसा भी नहीं है मैं सबको नहीं छोड़ सकता, मैं सबको बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकता। थोड़ा बहुत प्रॉब्लम्स है जो भी है लाइफ में है, बट उसके लिए सबको छोड़ना मुझे नहीं लगता है कि ये सारी चीज़ें कर पाऊँगा मैं। और मेन मुद्दा यहाँ पे यही है, मुझे लगता है कि आप दोनों के बीच में मदर इश्यूज़ हैं, इसी के बारे में ये पर्सन बातें कर रहे हैं, मदर को लेकर के बातें हो रही हैं। ये पर्सन बातें कर रहे हैं कि आ, मदर हैं कि मान नहीं रही है और रिलेशनशिप हमारा आगे बढ़ नहीं पा रहा है। मैं भी चाहता हूँ उसके साथ आगे ले लेके जाना, रिलेशनशिप को स्टार्ट करना, कुछ हद तक आगे लेके जाना और मिलना जुलना, बातें करना, एक दूसरे को जानना पहचानना और ज़्यादा डीपली जानना मैं चाहता हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि मुझे रोक रही हैं, मुझे मुझे वो बर्दाश्त करना पड़ रहा है। मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, मेरे हाथ में कुछ ऐसा नहीं है कि मैं मैं कंट्रोल करूँ या मैं अपने आप को रोकूँ। मुझे लगता है कि मैं अपने आप को कहीं ना कहीं तन्हा फ़ील करता हूँ, मैं अपने आप को कहीं ना कहीं तन्हाई में देखता हूँ, मैं अपने आप को कभी-कभी इतना ज़्यादा रिग्रेट फ़ील करता हूँ कि मतलब कोई हद नहीं होती है, ठीक है। मुझे यहाँ पे ऐसा फ़ील होता है ना कि मैं अपने आप को कभी भी कभी भी कभी भी इतना ज़्यादा जो है ना नहीं बर्दाश्त कर सकता, इतना ज़्यादा तो मैं कभी भी कहीं भी नहीं बर्दाश्त करता जितना कि मेरे साथ ये सारी चीज़ें हो रही हैं।
ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर क्लियरली बातें कर रहे हैं कि सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी, सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड क्लियर बता रहा है कि यस मुझे जो है ना सिर्फ और सिर्फ उससे बातें करनी है, सिर्फ और सिर्फ उससे आगे जाना है और बातें करना है कि क्या वो चाहती है या क्या वो चाहता है। उसके बाद से मैं डिसाइड करूँगा कि यस यस मुझे जो है ना यहाँ पे क्या करना चाहिए। मेरा माइंड काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब है, मैं अपने आप को थोड़ा सा तन्हा फील कर रहा हूँ, थोड़ा सा अकेलेपन में फ़ील कर रहा हूँ, अपने आप को थोड़ा अकेलेपन को जो है ना मैं निकाल के फेंक देना चाहता हूँ। मुझसे अकेलापन बर्दाश्त नहीं होता है ये, ठीक है, मुझे मुझसे अकेलापन बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता और मैं अकेलेपन में रहना बिल्कुल भी नहीं जानता। ये तो बहुत बड़ी बात है कि मैं अभी फ़िलहाल उसके बगैर हूँ, मैं उसके बगैर नहीं रह सकता, उसके बगैर मैं विजुअलाइज़ भी नहीं कर सकता अपनी लाइफ। मैं उससे इतना ज़्यादा प्यार करता हूँ, इतना ज़्यादा मेरा उसके साथ कनेक्शन है, मैं उसको छोड़ के किसी और के साथ अपनी लाइफ को नहीं देख सकता। चलिए देखते हैं और कार्ड्स क्या निकलते हैं। गाइड करें angels. Okay, knight of wands का कार्ड क्यों है? नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड क्यों है यहाँ पे? Divine, seven of swords, okay, three of pentacles, hmm, death and rebirth, okay, ace of cups का card, six of pentacles, wow क्या बात है। Bottom of the deck the hanged man, okay. So यहाँ पे जो कार्ड्स आए हैं इसके अनुसार से क्या कार्ड्स बता रहे हैं? कार्ड्स मुझे क्लियर बता रहे हैं कि आपके पार्टनर का मन बहुत ज़्यादा है। देखिए ये पर्सन काफ़ी, ये पर्सन बातें कर रहे हैं कि मुझे चीटिंग मिली है, मुझे धोखा मिला है और मैंने भी उसे झूठ बोला है, मैंने भी उसे धोखा दिया है, मैंने भी उसे तकलीफ़ दी है, मेरे भी बहुत ज़्यादा कसूर है, मेरा भी अपना इक्वल गिव एंड टेक नहीं रहा, मैंने भी बहुत कुछ जो है उसको नहीं दिया है और मैंने भी बहुत कुछ गवाया है। ये मैं जानता हूँ कि मेरी गलती कितनी है और उसकी गलती कितनी है। मैं अपनी गलती को नहीं छुपाना चाहता, मैं अपनी गलती को ये नहीं कह रहा कि सिर्फ वही गलत है या सिर्फ मैं ही सही हूँ, तो मैं ऐसा भी नहीं कह रहा, लेकिन कहीं ना कहीं ना मैं बहुत ज़्यादा अकेलेपन में फ़ील कर रहा हूँ। मैं अपने आप को काफ़ी अकेलेपन में फ़ील कर रहा हूँ, मैं अपने आप को काफ़ी ज़्यादा अकेलेपन में देख रहा हूँ। कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या है क्या नहीं है, बट जो भी है जैसा भी है, है ना, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है मेरी लाइफ में, बट मैं ऐसा नहीं चाहता कि रिलेशनशिप जो है ना आ, इस तरीके से हो, ठीक है। मुझे क्लियर वे में चाहिए अपनी लाइफ में जो भी चाहिए वो चाहिए। और थर्ड पार्टी जो है ना, मुझे तो बिल्कुल भी, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। थर्ड पार्टी का क्या है क्या नहीं है, कैसे है कैसे नहीं है, है ना। थर्ड पार्टी देखो, थर्ड पार्टी का आ, थर्ड पार्टी का मुझे कुछ भी नहीं समझ में आता कि क्या है क्या नहीं है। थर्ड पार्टी जो है ना, मुझे ना लाइफ में इतना ज़्यादा डिस्टरबेंस हो रहा है ना कि मतलब मैं थर्ड पार्टी को एकदम देखना नहीं चाहता हूँ। मुझे लगता है कि थर्ड पार्टी है हम दोनों के बीच में और इसी वजह से लड़ाई भी हो रही है। पता नहीं अब मेरी तरफ से है कोई तीसरा या फिर उसकी तरफ से है। हो सकता है कि मेरे तरफ से भी हो कोई और कान भर रहा हो, मुझे नहीं पता हो, है ना। तो आ, पता नहीं क्या है क्या नहीं है, बट मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मेरी लाइफ में जो चीज़ें चल रही है ना, वो बहुत ज़्यादा परेशानी वाली है, बहुत परेशानी वाली। शायद शायद आप नहीं समझ सकते हैं, शायद या आप, आप आ, नहीं जान सकते हैं कि मैं किस दौर से गुज़र रहा हूँ, किस किस तरीके की तकलीफ़ से गुज़र रहा हूँ। मेरे अंदर जो है ना तूफ़ान मचा हुआ है, मेरे अंदर जो कहते हैं ना कि एक लहर दौड़ रही है, तो यस मेरे अंदर बहुत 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 भारी तूफ़ान दौड़ रहा है। सच में मैं कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ कि क्या हो रहा है मेरी लाइफ में, क्यों हो रहा है ये सारी चीज़ें मेरी लाइफ में। मेरी लाइफ ऐसी भी नहीं थी और मेरी लाइफ अच्छी भी नहीं थी, मेरी लाइफ बुरी भी नहीं थी, लेकिन ऐसा तो नहीं था, है ना। मैं अपनी लाइफ में उसके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहता हूँ, न्यू लव, है ना। एक तरीके से मैं उसके साथ जो है ना एक बहुत ही अच्छा खासा रिलेशनशिप बनाना चाहता हूँ, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं उसमें थोड़ा सा ऐसा लगता है कि जैसे कि उसको कोई इंटरेस्ट नहीं है मेरे में, इसलिए ना मैं अपने आप को थोड़ा सा रोक रहा हूँ, थोड़ा सा अपने आप को आ, सोच रहा हूँ कि थोड़ा रुक ही जाता हूँ या थोड़ा संभल जाता हूँ पहले, उसके बाद देखता हूँ कि क्या है क्या नहीं है, या क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। मुझे ऐसा लगता है ना कि लाइफ ना बिल्कुल भी मेरी सही नहीं चल रही है, बिल्कुल भी सही नहीं चल रही है, और मैं एकदम से एकदम से तनहा हो गया हूँ। समझ में ही नहीं आता है कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ। लाइफ में मैं मैनेज करना चाहता हूँ, इक्वल गिव एंड टेक करना चाहता हूँ, उसके साथ अपने जो भी रिश्ते हैं मेरे, जैसे भी रिश्ते हैं, बट मैं उसको कंटिन्यू करना चाहता हूँ, मैं उसको छोड़ नहीं सकता। इतना तो मुझे पता है कि मैं उसको छोड़ नहीं सकता और क्यों छोड़ूंगा, मुझे उसको छोड़ना भी नहीं है, बट बट मुझे उसका साथ चाहिए प्योर तरीके से, लॉयल तरीके से। अब पता नहीं उसे क्या चाहिए मेरे से, मुझे नहीं पता, बट मुझे जो लगता है ना कि उसे लगता है कि मैं लॉयल नहीं हूँ उसके लिए, या मैं उसे पसंद नहीं करता, या मैं उसको अपनी लाइफ में नहीं लाना चाहता। मुझे लगता है कि उसे यही लगता है ना कि बस मैं जो है ना उसको यूज़ कर रहा हूँ, बस मैं जो है ना उसको तकलीफ़ दे रहा हूँ, बस वो जो है ना वो मेरे बारे में नहीं सोचती या नहीं सोचता, वो सिर्फ अपने बारे में सोचता है या अपने बारे में सोचती है, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि मैं सच में मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया हूँ इन सारी हरकतों से, इन सारी चीज़ों से।
फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा है, है ना। सब चीज़ हाथ से निकल गया है, सब कुछ मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ओके, सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स आया है कार्ड, ठीक है। चलिए देखते हैं कि अब इनके जो दोस्त हैं वो क्या कहते हैं इनके बारे में। जो भी सिचुएशन इन्होंने बताई है उसके अकॉर्डिंग क्या बताते हैं इनके दोस्त। गाइड करें एंजल्स। ओके ओके, गाइड करें, ठीक है। King of pentacles, nine of cups, death का कार्ड है, queen of swords, the moon. Okay, bottom of the deck है नाइट ऑफ पेंटिकल्स। ओके, तो यहाँ पे ये लोग बातें कर रहे हैं, ये लोग कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि देखो तुम्हारे मन में जो भी है, जैसा भी है, जो भी है तुम्हारे मन में, तुम्हारे मन में जो भी ख्याल आ रहे हैं, ठीक है, उन ख्यालों से कहीं तुम हद तक तुम अपने आप को अपने ईगो में दिखाते हो। तुम्हारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है? तुम्हारा ईगो। और तुम्हें लगता है कि तुम्हारे पास पैसे हैं, तुम्हारे पास जॉब है, करियर है तुम्हारा अच्छा खासा, तो तुम्हें लगता है कि भाई तुम बहुत बलवान हो गए हो, ठीक है। तुम्हारी मेन प्रॉब्लम यही है कि तुम्हारे पास पैसे हैं और तुम्हारी अच्छी खासी जॉब है, ठीक है। हो सकता है कि तुम्हारे तुमको ऐसा वो समझती हो कि ये ये मेरी लाइफ के लिए सूटेबल नहीं है, क्योंकि आ, कहीं हद तक तुम सक्सेस हो और वो कहीं ना कहीं सक्सेस नहीं है, इसकी वजह से हो सकता है कि तुम्हें आ, जो है वो डील नहीं करना चाहती हो या नहीं करना चाहता हो। तो तुम्हें ये सारी चीज़ें भी देखनी चाहिए। तुम्हें अपने अंदर नेगेटिविटी ठीक है तुम निकाल रहे हो या जो भी है, जो भी तुम अपना बता रहे हो, देखो कभी-कभी स्टैंड लेना पड़ता है रिलेशनशिप के लिए, है ना। हमें अपने पार्टनर के लिए स्टैंड तो लेना ही चाहिए। हमें अपने डिवाइन पार्टनर के साथ या लाइफ पार्टनर के लिए क्यों नहीं हम स्टैंड ले सकते हैं, एकदम से स्टैंड ले सकते हैं, ठीक है। और स्टैंड लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। मुझे तो लगता है कि तुम्हें स्टैंड लेना ही चाहिए। तुमने देर कर दी, तुम्हें स्टैंड बहुत पहले लेना चाहिए था।
ठीक है, तुम्हें स्टैंड बहुत पहले ले लेना चाहिए था, लेकिन तुमने देर कर दी, तुम्हें ऐसा भी नहीं करना चाहिए था, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन पूरी तरीके से, जिनसे भी ये पर्सन बातें कर रहे हैं ना, वो पूरी तरीके से बता रहे हैं कि देखो समय पे सब कुछ होता है, समय बदलता है, सब कुछ होता है लाइफ में, अच्छे भी चॉइसेस आते हैं, बुरे भी चॉइसेस आते हैं, लेकिन हम चॉइसेस में से किसको अपना चूज़ करते हैं, किसको अपना लाइफ पार्टनर बनाते हैं, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। अगर तुम्हें तुम्हारा मन पसंदीदा पर्सन मिला है, तुम्हें लगता है कि वो मैच्योर है या स्टेबल है अपनी लाइफ में या सक्सेस है, या फिर जिस तरीके से वो तुम्हें चाहिए, तुम्हारा एक अलग नज़रिया है और तुम्हें जिस तरीके से चाहिए उस तरीके से तुम्हारा अगर पार्टनर है तो तुम्हें उसको नहीं छोड़ना चाहिए, तुम्हें उसके लिए प्रे करना चाहिए, प्रार्थना करती रहनी चाहिए कि हम दोनों के रिलेशनशिप में कभी कोई प्रॉब्लम ना आए, किसी की नज़र ना लगे, किसी का किसी को बोलना ना पड़े, किसी को बताना ना पड़े, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका ख्याल तुम्हें रखना चाहिए और मुझे लगता है कि तुम रख सकते हो, तुम चाहो तो रख सकते हो, बट पता नहीं क्यों तुम नहीं रखते हो, ये अलग ही बात है। बट देखो मेरे ख्याल से तुम्हें करना चाहिए, रिलेशनशिप है, अगर हम अभी नहीं संभालेंगे तो फिर नहीं संभाल पाएगा हमारा रिलेशनशिप, ठीक है। हमें अपने लाइफ को, अपने रिलेशनशिप को निभाने के लिए पूरी स्ट्रेंथ, पूरी पावर की ज़रूरत होती है और वो पावर हमें कहाँ से मिलती है? हमें हमारे पार्टनर से मिलती है कि हम किसी से भी लड़ सकते हैं, किसी से भी उसके लिए स्टैंड ले सकते हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर के लिए, आपके पार्टनर को समझाया जा रहा है, काफ़ी हद तक समझाया जा रहा है और uh, मैं देख पा रही हूँ कि यस, आपका और आपके पार्टनर का जो रिलेशनशिप है ना, यहाँ पे द मून की एनर्जी है, द मून की एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है, द मून की एनर्जी क्लियर दिखाई दे रही है कि यस, आपके पार्टनर है ना, द मून की एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है कि यस, आपके पार्टनर को ये बातें समझाया जा रहा है और कहा जा रहा है कि देखो तुम्हारे अंदर जो भी कन्फ्यूज़न है या जो भी डर है, उसको डर को बाहर निकालो। तुम्हें लगता है कि वो लॉयल नहीं है, बट मुझे लगता है कि वो लॉयल है, ठीक है। मुझे लगता है कि वो लॉयल है और लॉयल्टी तुम्हें चेक करनी है तो कर कर भी सकते हो, ठीक है। बट मैं कहूँगा कि देखो कोई भी इंसान ना इतना ज़्यादा आसान नहीं होता जिसे तुम समझ आ, समझ नहीं सकते हो, ठीक है, और इतना मुश्किल भी नहीं होता है। तो मुझे लगता है कि शायद तुम नहीं समझ रहे हो, है ना, उसके इशारों को, उसकी बातों को थोड़ा सा थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, मुझे लगता है तुम समझ जाओगे और अपने डर को बाहर निकालो, ठीक है। किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी क्यों है यहाँ पे? गाइड कर एंजल्स, क्या बात है, द लवर्स का कार्ड आया है, the lovers, okay, chariot, okay, five of pentacles, Knight of Pentacles, Page of Swords, bottom of the deck है यहाँ पे Queen of Wands. Okay, so मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है आपके कार्ड्स में, देखिए आपके और आपके पार्टनर के बीच में प्यार बहुत है, ठीक है। आप दोनों के बीच के प्यार को देख करके इस पर्सन ने बोला है कि तुम तो बहुत धनवान हो, बहुत लकी हो तुम कि तुम्हें तुम्हारे जैसा, इसके जैसे पार्टनर मिला है। किसी किसी को तो इतने ज़्यादा धोखेबाज मिल जाते हैं कि मतलब समझो ही कि काम ख़त्म है ना। तो वही है कि यस, ये जो पर्सन है, ये पर्सन कहते हुए सीधे दिखाई दे रहा है कि तुम्हें तुम्हारा जो पार्टनर मिला है ना, तुम बहुत लकी हो कि तुम तुमको आज के टाइम में इतना प्यार करने वाला पर्सन मिला ही है और तुम्हें कोई प्यार करता है, ये बहुत बड़ी बात है कि तुम्हें कोई प्यार करता है और saccha pyaar करता है, ये भी बहुत बड़ी बात है। तो तुम उस लकी पर्सन में से एक हो जिसके पास तुम्हारा प्यार है, आज भी है, ठीक है। फिज़िकली दूर होने से क्या मतलब है, मेंटली तो दूर नहीं होना एक दूसरे से, एक दूसरे को समझते हो, एक दूसरे को जानते हो, एक दूसरे के लिए फील करते हो, काफ़ी अच्छी एनर्जी है, ठीक है। तुम्हें तुम्हें ना अपने रिश्ते को संभालने के लिए जाना चाहिए। देखो मैं कहूँगा कि एक मौका तो तुम्हें उसे देना ही पड़ेगा, एक मौका तुम्हें देना चाहिए, तुम्हें देना पड़ेगा मेरे कहने से, ठीक है। मेरे कहने से तुम एक मौका दे के देखो, देखो क्या होता है क्या नहीं होता है। मुझे लगता है ना कि देखो ज़िंदगी है, संभलने का सबको मौका मिलता है, उसे भी मौका मिला है, तुम्हें भी मौका मिला है, और संभलता कौन है ये देखना है, ठीक है। ये देखना है कि लॉयल कौन रहता है, अपनी लॉयल्टी कौन दिखाता है और कौन किसके ऊपर कितना यकीन करता है, ये मुझे देखना है, सच में मुझे देखना है। तो यहाँ पे ना तुम निराश, तुम उदास बिल्कुल भी मत हो। लाइफ को है ना एक एक सही तरीके से जीने की चाहत होनी चाहिए और मुझे लगता है कि तुम्हारे अंदर वो चाहत नज़र नहीं आ रही, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि नहीं वो चाहत नहीं है, ठीक है ना, वो चाहत नहीं है, वो रियलिटी में नहीं है, वैसा कुछ नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा मुझे ये दिख रहा है जैसे कि धीरे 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 करके रिलेशनशिप जो है ना यहाँ पे आगे बढ़ रहा है, धीरे धीरे करके ये जो रिलेशनशिप है ना एकदम क्लियर दिख रहा है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये जो रिलेशनशिप है बहुत प्यार से, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से जो है ना निभाने का है, ठीक है। आपके पार्टनर को ये लोग समझा रहे हैं और ये पर्सन ये लोग कह भी रहे हैं कि थोड़ा सा डिले होगा, थोड़ा टाइम लगेगा, बट ठीक है, तुम तुम टाइम लो, सोचने में टाइम लो, बट तुम्हें ये चीज़ें करनी चाहिए, तुम्हें अपने रिलेशनशिप के महत्व को समझना चाहिए। हर किसी को आजकल सच्चा इंसान मिलना बहुत मुश्किल है, लॉयल पर्सन मिलना बहुत मुश्किल है। घटिया लोग तो रास्ते पे मिल जाते हैं, ठीक है, लेकिन क्या होता है, हीरा कभी मिलता है क्या? हीरा हर किसी को नहीं मिलता, बहुत लकी पर्सन को मिलता है हीरा, ठीक है। तो यहाँ पे वही है कि आ, आपको जो है एक बेस्ट पर्सन की तरफ जो है ये लोग देख रहे हैं और आपके लिए जो है इनको समझा भी रहे हैं। तो यस, बहुत अच्छी बात है कि यस आपके जो इनके जो दोस्त हैं कम से कम मतलब आपके फेवर में तो हैं। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। चलिए देखते हैं कि यस आ, ये क्या करते हैं, मतलब कि ये उनकी बातों को मानते भी हैं कि नहीं मानते हैं। ठीक है, ओके, गाइड करें एंजल्स। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर क्या अपने दोस्तों की बातों को मानने वाले हैं या नहीं। फाइव ऑफ कप्स, हम्म, मुझे पायल की आवाज़ सुनाई दे रही है, किसी ने पायल पहना है और गाना भी सुन रहे हैं आजकल आप लोग, ये जो तेरी पायलों की छन छन है, आशिकों के दिल की ये धड़कन है। Okay, king of swords, okay, the magician, okay, very nice, the chariot, okay, and last card is five of swords, okay, bottom of the deck है यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी, ठीक है, सॉरी पेज ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है बॉटम ऑफ द डेक. तो यहाँ पे बातें हो रही हैं, यहाँ पे बातें चल रही है। देखो ये पर्सन कह रहे हैं, ये पर्सन काफ़ी कन्फ्यूज़न में है, काफ़ी कंफ्यूज हो गए हैं, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें उलझ गई हैं और ज़्यादा उलझ गई हैं, पहले से तो उलझी हुई थी और ज़्यादा उलझ गई हैं। यानी कि आपको लेकर के जो सोच है ना इनकी, और ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम दे रही है इनको। इनको कहीं कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कुछ डाउट्स इनके क्लियर नहीं हो पा रहे हैं। कभी लग रहा है कि आप सही हो, कभी लग रहा है कि ये सही है, कभी लग रहा है कि वो सही है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ क्लैरिटी नहीं आ पा रही है, जिसकी वजह से आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो रिलेशनशिप है ना वो प्रॉब्लम दे रहा है। देखिए यहाँ पे आपका और आपके पार्टनरशिप का आना, ठीक है, आपके पार्टनर का आना थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये जो रिलेशनशिप है ना ये बहुत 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 कुछ सिखा के जाएगा, बहुत सारे कुछ ये सिखा के जाएगा, ठीक है। और मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपका और आपके पार्टनर का जो रिलेशन है ना ये काफ़ी जो है एक एक तरीके का जो कह सकते हैं ना कि काफ़ी समझदारी के साथ है ना ये रिलेशनशिप निभ रहा है। ये रिलेशनशिप काफ़ी अच्छे तरीके से जाएगा भी। मुझे ये भी फील हो रहा है कि यस आपके और आपके पार्टनर के रिलेशनशिप में ना थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है, थोड़ा बहुत इश्यूज चल रहे हैं, थोड़े बहुत जो भी है क्लैशेस वो हो रहे हैं। बट देखिए ये जो पर्सन है, ये पर्सन कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि यार मैं इसमें गहराई में सोचूंगा, मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है, बड़ा अफसोस हो रहा है कि मैंने उसके साथ ऐसा किया, क्या हमारे रिलेशनशिप में ऐसा टाइम ऐसा फेज़ आएगा, मैंने कभी सोचा नहीं था कि ये सारी चीज़ें मेरे साथ हो रही हैं, मेरे साथ हो रही है। मैं इतना प्रैक्टिकल पर्सन, इतना लॉयल पर्सन, फिर भी ये सारी चीज़ें मेरे साथ हो रही हैं। देखो लॉयल्टी मेरे लिए भी इम्पॉर्टेंट है और मुझे लगता है कि हर बंदा बंदी चाहता है कि उसका पार्टनर लॉयल रहे उसके लिए, और मैं भी उसके साथ लॉयल रहना चाहता हूँ, मैं भी उसके साथ लॉयल्टी ही चाहता हूँ, मैं उसके साथ कौन सा लड़ाई झगड़ा चाहता हूँ। बट हम दोनों के बीच में हो जाती हैं, हो जाती हैं हम दोनों के बीच में, ठीक है। अब पता नहीं क्या है क्या नहीं है, कुछ समझ में नहीं आता, कुछ समझ में आ ही नहीं रहा है कि कैसे करना है, क्या करना है, रिलेशनशिप चलेगा भी कि नहीं चलेगा, कोई आइडिया नहीं लग रहा है मुझे, कोई भी आइडिया नहीं लग रहा है। मैं इस रिलेशनशिप को एकदम से बेझिझक होकर के मैं इस रिलेशनशिप को बनाना चाहता हूँ, मैं इस रिलेशनशिप को आगे लेके जाना चाहता हूँ। इस रिश्ते में जितनी भी प्रॉब्लम्स आ रही है ना, उस उस प्रॉब्लम को जो है ना जड़ से जड़ से ख़त्म कर देना चाहता हूँ, ठीक है। जड़ से ख़त्म करके इस रिश्ते को जो है आगे लेके जाना चाहता हूँ। सच में मेरा दिल, मेरा मन कहता है कि मुझे आगे बढ़ना चाहिए, मुझे रिलेशनशिप को स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है। मुझे मुझे आगे बढ़ के इस रिश्ते में जो है ना कंटिन्यू अपना देना चाहिए, जो भी है ना वो अपना करना चाहिए, ठीक है। पता नहीं क्यों एक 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 ऐसी एनर्जी मुझे फील हो रही है ना जहाँ पे लगता है कि मैं बहुत जल्दी कुछ करने वाला हूँ, मैं बहुत जल्दी कुछ एक्शन लेने वाला हूँ, पता नहीं क्या है, बट मुझे लगता है कि आ, मैं करूँगा, ठीक है। मुझे लगता है कि मैं करूँगा और मैं अपनी लाइफ को पूरी तरीके से इंजॉय करना चाहता हूँ और लाइफ को ना ऐसे वैसे मैं नहीं देखना चाहता, नहीं देखना चाहती, ठीक है। मैं अपनी लाइफ को थोड़ा सा और इन्जॉय करना चाहता हूँ, ठीक है। मैं अपनी लाइफ को थोड़ा सा देखना चाहता हूँ करीब से, ठीक है। तो मुझे थोड़ा सा वक्त लगेगा उसके तरफ एक्शन लेने का, डिसीज़न लेने में, और मैं सोच रहा हूँ कि पहले क्लियर हो जाऊँ मैं, उसके बाद ही एक्शन लूँगा, क्योंकि एक्शन लेने का मन तो मेरा भी बहुत ज़्यादा है, बट मुझे लगता है कि मैंने खो दिया उसे, मेरा मतलब मैंने खो दिया है और वो अब मुझे नहीं मिलेगा या नहीं मिलेगी मुझे, ऐसा मुझे फील होता है, पता नहीं क्यों, बट लगता है कि अब कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। मुझे पता नहीं क्यों ऐसा फील होता है, ऐसा लगता है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में, ठीक है। I hope reading आपके साथ रेजोनेट की होगी। रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.